अगर आप ब्लॉगिंग इस्टाट की हैं और अपने ब्लॉग वेबसाइट से गूगल एटसेंस से पैसा कमाना चाहते हैं बट आपका गूगल एटसेंस अकाउंट अप्रूवल नहीं मिला है फिर इस वीडियो को देखते रही है जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक गूगल एटसेंस अकाउंट के लिए अपलाई किया गया था बायोग्राफिहिंदी.net.in करके एक डोमेन में और यहां पर एरर आ गया है इसमें क्या क्या इसू आया है और कैसे आपको फिक्स करना है आज किस वीडियो में आपको कम्प्लीट बताऊंगा अगर आप गूगल एटसेंस के लिए अपलाई कर दिया अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए बट आपका कुछ इस तरह से मेसेज आ रहा है तो कैसे आप फिक्स करेंगे हम लोग डीटेल में जानेंगे पटू से पहले ब्लॉगिंग से रिलेट ऐसे वीडियो देखना च तो फिए वर कॉंटंट बहुत ही सही है यह पर एरर आ रहा है तो सबसे पहले आपको एरर चेख करने के लिए आपको यह पर जाते है तो अभी होते हगेर की यह चेक करना है कि आपका जो भी एरर आता है यहां पर देखेंगे सभी में यह मैसेज सेम ही आते हैं बट आपको चेक करना है कि आपको क्या एरर आ रहा है सभी में अलग-अलग होते हैं किसी का low value content आएगा किसी का minimum content required का मैसेज आएगा तो इस तरह के मैसेज आएंगे बट आप चेक करेंगे यहां से यहां पर लिखा है site you need to fix something यहां पर क्लिक करना है और domain name आपको फर्स्ट यहां पर साइट पर जाकर करके चेक कर लेना कि आपका domain name हाई क्या अभी आपर connect your site to adsense और यहां पर बोला है site kit कर यूज करने के लिए बता रहा है तो आपको कैसे करना यहां पर साप सब बता रहा है अभी देखिए इसके अंदर site kit इंस्टॉल है और मैं यहां पर dashboard में जाता हूं site kit की Google site kit install है और यहां पर adsense पर जाते हैं और email ID आपको match कर लेना दोनों सेम है ना तो दोनों में देख लेता हूं सेम है या नहीं क्योंकि इससे पहले सेम ऐसे ही error हो रहा है था और मैं उसको fix किया 24 hours में मिल गया है उससे पहले ही मिल गया था तो अभी आप देखेंगे तो your account is getting ready करके यहां पर message आ रहा है और यहां पर तो सबसे पहले अगर आप setting पर click करेंगे न फ्रेंड तो हम लोग चेक करें क्योंकि यह site kit connect बता रहा है और connector ने के लिए और यहां पर हमारा connect है तो अभी आप देखेंगे यहां पर दो सीज़े connect नहीं दिखाई दे रही है यहां प पर जैसे क्लिक करेंगे यहां पर disconnect adsense fire site kit यहां पर click करना है और disconnect कर देना है अभी भी आप देखेंगे ऐसे ही आप apply करेंगे तो देखेंगे यह यह error आते है setup site kit और यहां पर signing with google आपको यहां पर click करना है यहां पर check box पर click करके ठीक है यहां पर click कीजिए और यहां पर sign in कीजिए sign in करने के वाद से आपको access allow करना है और यहां पर आप देखेंगे तो welcome to site kit और यहां पर sign in with google करना है setup google search console अभी मैं आपको बता रहा हूं google adsense account successfully कैसे approval करा सकते हैं यहां पर जो भी आपका email ID आपको select कर लेना है मेरा यह वाला है मैं select करता हूं और आप देख सकते हो हैं यहां पर site kit already having some access और यहां पर continue पर click कर देना है five access दे रहा है यहां पर हम लोग कांटीनिव पर जैसे ही आप click करेंगे क्योंकि आप हम लोग reset किया है और इससे पहले site kit connect कर चुके थे बट यहां पर एक प्रॉलम आ रहा था है google adsense का welcome to site kit let get you setup और यहां पर कंग्राचुलेशन का message आ गया है और आप ownership verify कर चुके हैं यहां पर आप देख सकतो verify biography हिंदी और यहां पर go to my dashboard पर click कर देना है तो अगर आपका प्रॉलम आ रहा है google site kit से connect करने क्लिव हो रहा है google adsense जब apply कर रहा है तो यह error आप fix कर सकते हैं यहां पर आपको connect हो गया google site kit और यहां पर connect service Google Adsense का यहां पर आपको click करना है क्लिक कीजिए जो आपका problem आ रहा है Google Adsense connect नहीं हो रहा था Google site kit से या फिर आपका बोल रहा था कि आप allow कीजिए तो यहां से आप fix कर सकते हैं यह Gmail ID हमने apply किया और यहां पर continue पर click किये और यह by default automatic review में चले गया है तो वीक बता रहा है और यहां पर हम लोग चेक करते हैं तो अभी आप देख सकते हो यहां पर दिखाई दे रहे हैं बस आपको कुछ नहीं करना है यहां पर अगर हम क्लिक करेंगे जैसे ही your account is getting ready लिख रहा है और यहां पर go to your adsense account to check on your site status to complete setup setting तो यहां पर आप क्लिक किजिए और यहां पर क्लिक करने के पास है अब देखते तो वियोगराफिय हिंदी.net.in और यह है getting your site ready to show ads तो इस तरह के error आ रहा है कि अपने website में code नहीं लगाया तो ऐसे आप fix कर सकते हैं यह problem आपका 100% fix हो जाएगा और आपका Google Adsense account approval बिल जाएंगे और आप इस तरह के Google Adsense के ad setup करके जहां पर आपको show कराना यहां पर आप देख से तो ad so करा करके फिर यहां से loading time जो ad so कराना चाहते हैं आप on करके और यहां पर loading बढ़ा सकते हो ad बढ़ा सकते हो अपने इसाब से adjust कर सकते हो six eight ad दीख रहे हैं तो ऐसे आप करा सकते हैं और Google Adsense के लिए apply करके Google Adsense का approval करा करके Google Adsense आप पैसे बना सकते हैं ब्लॉग website के थूँ तो बस आज के लिए इतना ही thank you